Hello friend, Busy Mom Learning Centre में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप सबको गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज हम गणेश जी के लिए बनाएंगे ओरियो से मोदक। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने दो बड़े ओरियो के पैकेट लिए हैं, इनको खोल कर देखते हैं। तो अब हम इसकी क्रीम को अलग करेंगे और बिस्कुट को अलग कर लेंगे। इस क्रीम से हम इसकी स्टफिंग रेडी करेंगे। तो ये देखिए, बिस्कुट को मैंने अलग कर लिया, क्रीम को अलग कर लिया, दोनों को अलग अलग करके अब मैं एक मिक्सी जार लूँगी, उसमें बिस्किट को क्रश करके डालूंगी। इसका हमें फाइन पाउडर तैयार करना है। तो ये देखिए, मैंने फाइन पाउडर तैयार कर लिया है। इसको हम मिक्सिंग बाउल में निकाल लेते हैं। मैंने यहाँ पर ये मलाई वाला दूध लिया है, इसको थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और इसका एक डो तैयार करेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह दूध और बटर दोनों ले सकते हैं। एक साथ दूध को ना मिलाएं, थोड़ा थोड़ा करके ही दूध को डालें और इसका डो तैयार करते जाएं। तो इस पूरे डो को बनाने के लिए चार से पाँच चम्मच दूध लगा है। ये देखिए, डो रेडी हो गया है। अब हम क्रीम लेंगे, इसमें हम एक चम्मच डेसिनेटेड कोकोनट पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं इसके अंदर। तो मिला लेते हैं इसको। दोनों चीज़ रेडी हो गई है। अब हम लेते हैं मोदक का स्टैंड, इसको ग्रीस कर लेंगे जिससे कि हमारे मोदक अच्छे से बाहर निकलें। फ्रेंड्स, मैं आपको कोई भी रेसिपी बताती हूँ तो बहुत ईजी और सिंपल तरीके से बताती हूँ। मुझे ये नहीं है कि कोई सी चीज़ में सस्पेंस रखूँ, जो भी है वो आपके सामने है। तो ये देखिए, इस तरह हम डोलेंगे और इसको इसके अंदर फिल कर देंगे और चारों तरफ से इसको अच्छे से प्रेस करेंगे जिससे कि मोदक का शेप जो परफेक्ट आए। और इसके अंदर एक होल बनाएंगे जिसमें कि हम स्टफिंग स्टफिंग को रख सकें। तो ये स्टफिंग लेंगे और इसके अंदर हम रख देंगे और फिर से वही वाला डो लेंगे बिस्किट का और इसको क्लोज़ कर देंगे। तो ये देखिए, हमने इसको क्लोज़ कर दिया। हमारा मोदक रेडी है। लग रहा है ना कितना सुंदर, बच्चे भी देखकर इसको तुरंत बनाने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाता है। तो मैं अब आपको बिना स्टैंड के मोदक बनाना सिखाऊंगी। तो इस तरह डो लेंगे और इसकी एक बॉल बनाएंगे। इस रेसिपी को बच्चे बहुत जल्दी बना सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही ईजी और सरल होती है और बहुत जल्दी बन जाती है। तो ये देखिए, इस तरह इसको ऊपर से उठाते जाएंगे और मोदक का शेप दे देंगे इसमें। अब इसमें मोदक की डिज़ाइन बनाने के लिए आप इसमें टूथपिक, फोक किसी से भी इसकी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर फोक लिया है और इसकी डिज़ाइन इस तरह मैं बना दूँगी।
तो ये देखिए बिना स्टैंड के मोदक रेडी है। बाकी के भी मैंने मोदक इस तरह रेडी कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये मोदक कैसे लगे और आपने इस गणेश चतुर्थी पे इनको बनाया कि नहीं बनाया। और फ्रेंड वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब मैं आपको एक काट के दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये देखिए कितने सुंदर हमारे मोदक रेडी हुए हैं। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए।